Namaskar dosto, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel a2z epathshala पे। आज मेरे साथ में आप इस लेक्चर में संज्ञा पढ़ेंगे। संज्ञा पिछले लेक्चर में आपने उम्मीद करता हूं सभी ने देख लिया होगा, जिन्होंने अगर नहीं देखा हुआ है तो पिछला लेक्चर भी देख लें, पहला वाला। ये हमारा सेकंड लेक्चर है जिसमें हम संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। पहले में मैंने उसमें बताया था आपको पिछले लेक्चर में कि शब्द, अक्षर, अक्षर से जो है फिर शब्द बने, फिर शब्द से अक्षर आते हैं, वर्ण आते हैं, वर्ण से शब्द बने और शब्दों के अक्षर या वर्ण, वर्णों से शब्द बने। अब शब्द के बारे में हमने आपको बताया था कि शब्द कितने कितने प्रकार के होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको हमने बता दी थी कि किस किस प्रकार के शब्द होते हैं, देशज विदेशज। और मेन चीज़ आपको आखिरी में क्या आई थी, विक-, दो प्रकार के होते हैं शब्द, कौन कौन से, एक बताया था आपको हमने विकारी शब्द और दूसरे होते हैं जो होते हैं अविकारी। अविकारी। अब इसमें हमने ये चीज़ आपको बताई थी कि विकारी शब्द वो होते हैं जो लिंग वचन कारक के वजह से और इसमें जो है काल की वजह से जो है परिवर्तन होता है, परिवर्तन होता है, वो हमारे विकारी शब्द होते हैं। अविकारी जो होते हैं इनमें परिवर्तन नहीं होता है, ये बताया था आपको, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हमारी हो गई थी। अब इसके आगे आता है विकारी शब्दों में बताया था कि कौन-कौन से शब्द आते हैं। विकारी शब्द में आपका आता है संज्ञा, सर्वनाम, सर्वनाम और विशेषण, उसके बाद में क्रिया। ये सब आपके किस में आते हैं, ये सब आते हैं आपके चारों विकारी शब्दों में। फिर इसके बाद में अविकारी में कौन से आते हैं, अविकारी में आते हैं अव्यय, ठीक, अव्यय। अब अव्यय शब्द कौन कौन से आते हैं, कौन से होते हैं अव्यय शब्द, मतलब अविकारी शब्द, ठीक। तो ये कौन कौन से होते हैं, क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, ठीक, संबंध बोधक, संबंध बोधक जो संबंध बताते हैं, ठीक। फिर उसके बाद में समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। ये सब शब्द हैं होते हैं जो आपके अविकारी मतलब कि अव्यय और अविकारी में आते हैं। अब इन चीज़ के लिए टेंशन ना लीजिएगा, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे अच्छे से, हम एक एक चीज़ आपको बताएंगे, ठीक। ये सभी चीज़ें हमने आपको बतानी है, एक एक चीज़ एक एक चीज़ आती जाएगी, वो आपको सभी हम लोग पढ़ लेंगे। और इस तरह से हम आपको बताएंगे कि आपको ज़रा सी भी टेंशन ना हो और hindi भी आपको बोरिंग ना लगे। नहीं तो पता चले सबसे पहले टफ उठा के सबसे पढ़ना लग शुरू कर दिया और फिर लगने लगा कि यार hindi तो एकदम कुछ समझ ही नहीं आ रही, इतने दिन से तो हम इंजीनियरिंग में इंग्लिश पढ़ते चले आ रहे हैं, सब कुछ इंग्लिश में लिखते आ रहे हैं और hindi तो पल्ले ही नहीं पड़ेगी। तो ऐसा ना हो, ठीक। तो पल्ले सब कुछ पड़ेगी, सारी चीज़ें आप अच्छे से सीख सकते हैं, कोई भी परेशानी नहीं है।
तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कुछ अपने जानने वालों को जिन्होंने भी और भी फॉर्म भरा है उनको ये वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। मैं कंप्लीट सिलेबस कराऊंगा, एक एक चीज़ आपको बताएंगे। जो आपकी ये क्लास चल रही है इसके साथ में आप जो शाम को पाँच बजे आर ओ ए आर ओ के लिए एक क्लास जो चल रही है उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। उसमें पांच टॉपिक के क्वेश्चंस जो बता रहे हैं हम आपको वो वोकैब वाले क्वेश्चंस हैं, ठीक, वोकैब वाले क्वेश्चन हैं, वो सारे आपको आपके सिलेबस में भी हैं, मुहा आपके सिलेबस में भी वो सारी चीज़ें हैं। तो वो चीज़ें आपको जिसमें आ जाएं वो शब्द आपको डेली डेली याद करने हैं। वो शब्द आपको पाँच बजे उस वीडियो को देखना है, उसके बाद में उसको में जो शब्द हम बताते हैं उन शब्दों को आपको याद भी करना है, जिसमें आपका डेली अच्छी खासी वोकैब आपकी तैयार हो जाएगी। ठीक, चलिए अब संज्ञा पे पहुंचने से पहले एक चीज़ हम आपको और बता दें, जैसे शब्द और पद में कहाँ क्या अंतर होता है। शब्द जानिए और पद, अभी तक शब्द आपको बताया, अब पद क्या होता है ये जान लीजिए। जब शब्द शब्द जो है वह स्वतंत्र स्वतंत्र रूप में प्रयुक्त होगा, मतलब स्वतंत्र रूप में होगा कहीं पर पे, तब वो क्या कहलाएगा, शब्द कहलाएगा। मतलब स्वतंत्र है वो वाक्य में नहीं है। स्वतंत्र होने का मतलब ये है कि वह किसी वाक्य में नहीं है, किसी सेंटेंस में नहीं होगा अगर वो, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, शब्द कहलाएगा। लेकिन अगर वही लेकिन अगर वही जब शब्द आपका किसी वाक्य में आ जाता है, कोई भी वाक्य में आ जाएगा, तो फिर वो शब्द नहीं कहलाएगा, फिर उसके बाद में वो उसके में क्या कहलाता है, पद कहलाता है। तब वह स्वतंत्र अवस्था में नहीं होगा, तब वह हमारा क्या कहलाता है, पद कहलाता है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि शब्द और पद में सिर्फ इतना सा अंतर है कि स्वतंत्र अवस्था में शब्द है और वाक्य के अंदर में वो पद है। ठीक, अब पद के लिए भी बात हमने आपको बताई थी कि किस तरह से इसको पद क्यों कहते हैं। ठीक, जब आप इंजीनियर बन जाएंगे तो इंजीनियर साहब कहलाएंगे, ठीक, तो फिर वही आपको पद मिल जाएगा। तो वैसे ही जब आप कहीं पे पोजीशन कोई पा जाते हैं तो उस पोजीशन में आपका नाम भी हो जाता है कि हाँ आप असिस्टेंट इंजीनियर बन गए या पॉलिटेक्निक में लेक्चरार बन गए हैं, तो वो चीज़ आपकी पद होगी, वो आपको संज्ञा दी जाएगी। उसी तरह से जब वद शब्द जो है वो वाक्य में आ जाता है तो वो पद कहलाता उसका होता है, तो वो संज्ञा, सर्वनाम और ये सारी चीज़ें उसकी कहलाने लगती हैं। उसको बताया जाएगा कि ये संज्ञा है, सर्वनाम, सारी चीज़ें आप उसको बताएंगे। ठीक, अब पद के क्या कौन से भेद होते हैं ये भी मैंने आपको बता दिया कि पद के भेद जो हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अवयव जो हैं, यह सब आपके पद के भेद हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेषण पद के भेद जो हैं ये हैं क्रिया, अब कंफ्यूज नहीं होइएगा इसमें, और अवयव, ठीक। अवयव में, में जो चार चीज़ें आती हैं वो सब इसी में ही आ जाती हैं, अविकारी शब्द जो होते हैं, ठीक। फिर आगे बढ़ेंगे, आगे अब हम शुरू करते हैं अपना संज्ञा। संज्ञा का क्या अर्थ होता है? देखिए संज्ञा का अर्थ सभी ने इंग्लिश में ज़रूर पढ़ा होगा, जिनको नहीं hindi में पढ़ा है तो इंग्लिश में ज़रूर पढ़ रखा होगा, वैसे तो hindi भी सभी ने पढ़ी ही होगी और सबको पता होगा संज्ञा का अर्थ क्या होता है, नाम, ठीक, नाम होता है। विश्व में जितने भी व्यक्ति हैं, जो भी कोई व्यक्ति या कोई भी वस्तु, वस्तुएं होंगी, ठीक, उनका कोई ना कोई क्या होता है, नाम होता है, जिससे उनको पहचान होती है जिनकी कि हाँ ये जो है इस ये चीज़ है, कोई भी चीज़ की सब, चाहे आपके पास पेन हो, कोई भी चीज़ हो, सभी चीज़ का नाम है। तो वो नाम है तो फिर वो उसका कोई ना कोई नाम सभी वस्तुओं का होता है जिससे हम उसको पहचानते हैं कि हाँ ये चीज़ इसका नाम ये है और ये चीज़ ये है, ठीक, वो चीज़ हमें उससे समझ में आती है। अगर संख्या ना हो, संज्ञा ना हो, अगर संज्ञा मान लीजिए नहीं है, उसका कोई नाम नहीं है, तो कोई चीज़ को आप पहचान पाएंगे? नहीं पहचान पाएंगे। फिर इसका प्रयोग भी जो है भाषा में जो है वो क्या होगा, संभव नहीं होगा। कोई भी चीज़ का अगर नाम नहीं है तो फिर इसमें देखिए होता क्या है, जब कोई भी चीज़ का नाम याद आता है तो हमको वो चीज़ हमें दिमाग में समझ में आती है कि हाँ अच्छा ये चीज़ ऐसी होती है, हमको पता चल जाता है कि ये इस चीज़ की बात हो रही है। कोई भी चीज़ हो, ठीक, घोड़ा बोला गया तो आपके दिमाग में घोड़े की इमेज आ गई, आपको पता चल गया कि ये घोड़ा होता है और ये इस तरह का होता है, चार पैर होते हैं, ठीक, तो इस तरह से होता है और तेज़ भागता है, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाती हैं। इस तरह से इस संज्ञा का काम होता है। अब जैसे एग्जाम्पल देखिए कि मान लीजिए आपके पास सेंटेंस लिखा है प्रीति गणित, गणित पढ़ेगी, प्रीति गणित पढ़ेगी। फिर इसमें संज्ञा क्या है, प्रीति जो है वो एक संज्ञा है, ठीक। इसी तरह से विलियम, विलियम शहर गया, इसमें क्या है संज्ञा, विलियम जो है ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अब किसी भी तरह से आपको हम अभी सारी चीज़ें बताएंगे कि हाँ व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है, इसमें भी अभी इसके प्रकार आएंगे तो आपको सब चीज़ें पता चलेंगी, ठीक। अब इसके बाद में संज्ञा की आपको हम परिभाषा भी बता दें, जिनमें आपको याद रहे जो पुराना हमने याद किया था, वह शब्द, वह शब्द जिससे, जिससे किसी प्राणी, वस्तु, वस्तु अथवा भाव, भाव का नाम ज्ञात हो, क्या होता है, संज्ञा कहलाता है। जिससे हमें किसी भी प्राणी, वस्तु अथवा भाव का नाम ज्ञात होगा वो संज्ञा कहलाता है, ठीक।
ये चीज़ हो गई। जैसे क्या एग्जाम्पल ले लेते हैं, उषा लड़की का नाम, फिर गुलाब और पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र जगह का नाम, ठीक। ये सारी चीज़ें क्या हो गई, संज्ञा हो गई। इस तरह से ये संज्ञा होती हैं। अब आगे जैसे बढ़ेंगे तो हम जानते हैं आगे चल के कि संज्ञा कितने प्रकार की होती है, संज्ञा कौन-कौन से प्रकार की होती है। बहुत छोटे में आपने राम, श्याम ये सब भी पढ़े होंगे कि ये संज्ञा होती है, ठीक। राम, किसान और कलकत्ता मान लीजिए जगह का नाम, ठीक। चलिए आगे बढ़ें। अब संज्ञा के प्रकार जानते हैं। संज्ञा जब व्युत्पत्ति के आधार पर अगर इसका भेद किया जाता है तो संज्ञा तीन प्रकार की होती है, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़, ठीक। अब इसमें कौन-कौन से किस तरह से होते हैं, रूढ़ शब्द कौन से होते हैं, वो शब्द होते हैं रूढ़ शब्द, जैसे उनका अगर वजूद ही खत्म हो जाएगा, अगर उनको तोड़ दिया जाए तो उसका वजूद खत्म हो जाता है, उसका कोई भी मतलब नहीं निकलता, तो वो शब्द जो होंगे आपके वो रूढ़ होंगे शब्द, ठीक, वो रूढ़ वाली संज्ञा होगी। फिर दूसरा मतलब जैसे कृष्ण को अगर तोड़ेंगे तो इसका कोई भी मतलब नहीं निकलेगा, यमुना को अगर तोड़ देंगे दो भागों में तो इसका भी कोई मतलब नहीं निकलेगा, ये खराब हो जाएगा शब्द एक तरह से। तो ये रूढ़ हो गया, फंडामेंटल हो गया, मौलिक हो गया, ये सारे शब्द आपने सुने होंगे। तो ये जो हैं आपके रूढ़ शब्द हो गए, ठीक, जिनको तोड़ा नहीं जाएगा। फिर यौगिक, यौगिक अब इसी तरह से समझ में आ रहा होगा यौगिक का क्या है, पनघट दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, पाठशाला ये भी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। तो ये आपके क्या हो गए, आपके यौगिक शब्द हो गए, जो दो अलग-अलग शब्दों से, मूल शब्दों से मिलकर बने हुए हैं। तो ये आपके हो गए। किसी में आपको प्रत्यय जोड़ दिया जाता है, किसी में उपसर्ग जोड़ दिया जाएगा, इस तरह से बनेंगे शब्द जो वो आपके यौगिक होंगी। अब उपसर्ग किसे कहते हैं, प्रत्यय किसे कहते हैं। प्रत्यय जो है कोई भी शब्द में आखिरी में जुड़ा जुड़ा रहता है, प्रत्यय होता है। उपसर्ग जो होता है वो आपका स्टार्टिंग में जुड़ा होता है, ठीक। जैसे अति, अति आवश्यक, आवश्यक, ठीक। अब इसमें आवश्यक शब्द है, इसमें आगे जो ये जुड़ा है ये आपका उपसर्ग है, ठीक। इसी तरह से प्रत्यय जो है वो आखिरी में जुड़ता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब योग रूढ़ के ये भी सबकी चीज़ के बारे में हम आपको एक एक करके पढ़ाते जाएंगे, इसमें कोई भी चीज़ आपकी छूटेगी नहीं कि कोई भी चीज़ छूटे, और आप प्रैक्टिस करते जाइएगा साथ में, तो फिर आपका भी एकदम एग्जाम में पच्चीस में से बहुत ही अच्छे सारे क्वेश्चन आप करके आएंगे, एकदम सही सही देखिएगा। फिर योग रूढ़ की बात करते हैं। योग रूढ़ में जलज एग्जाम्पल आपको देते हैं। जलज, इसका क्या होता है यौगिक अर्थ, एक तरह से इसमें योग भी होगा और यौगिक भी होगा और रूढ़ भी होगा, दोनों चीज़ें प्रवृत्ति पाई जाएंगी। लेकिन ये जो है अपना तीसरा ही अर्थ बताता है। ये करता क्या है ये शब्द, जैसे जलज का क्या योग रूढ़ अर्थ होता है, योग रूढ़ इसका अर्थ होगा कमल, ठीक, कमल होता है। अब जलज का लेकिन एक तरह से मतलब देखा जाए तो क्या होता है, जल प्लस जा, जलज मतलब जल में उत्पन्न, जा का मतलब होता है उत्पन्न, तो जलज मतलब हो गया जल में उत्पन्न वस्तु, उत्पन्न वस्तु। लेकिन इसका मतलब क्या होता है असली में? कमल कहा जाता है। तो इसमें आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि योग रूढ़ शब्द वो शब्द होते हैं जो फिर अपना अर्थ डायरेक्ट इस तरह से ना दे करके वह कोई और ही अर्थ बताते हैं, तो यह आपके योग रूढ़ हो जाएंगे। ठीक, ये सारी चीज़ें आपको उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ में आ रही होगी। और अगर कोई भी कन्फ्यूजन होती है आपको तो आप इसमें कमेंट ज़रूर करिएगा, जिसमें हम आगे के लेक्चर में वो आपकी कमेंट आप अगर जो भी करेंगे, कुछ भी कन्फ्यूजन है तो उसको मैं दूर कर दूंगा, उसको बता ज़रूर दूंगा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं हमारा अगले क्या है। अर्थ की दृष्टि से संज्ञा के कौन-कौन से भेद होते हैं। अर्थ की दृष्टि से संज्ञा के पांच भेद होते हैं। ठीक, सबसे पहले संज्ञा एक ही तरह की होती थी, फिर बनी आगे बढ़ के तीन प्रकार की, कौन-कौन सी? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। ये hindi में मेन जो है तीन प्रकार की संज्ञा मानी जाती थी, एक व्यक्तिवाचक और जातिवाचक और भाववाचक, ये hindi में पहले थी। ठीक, लेकिन फिर जब इसमें थोड़ा अंग्रेजी का प्रभाव बाद में पड़ने लगा तो फिर दो संज्ञाएं और बना दी गई, कौन सी? समूहवाचक और द्रव्यवाचक संज्ञा जो है ये आपकी और जुड़ गई, तो हो गई टोटल कितनी? पांच प्रकार की। तो अब आपके एग्जाम में आएगा तो संज्ञा आप बताएंगे पांच प्रकार की। ठीक, इसको आप इस तरह से ही बताएंगे, पांच ही प्रकार की होती है, उसमें का क्या होगा? पांच प्रकार की होगी। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे, आगे हम जानेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है? जिस शब्द से किसी एक ही व्यक्ति अथवा वस्तु का बोध होगा, एक ही व्यक्ति का, व्यक्ति अथवा वस्तु का जब बोध होगा, वस्तु का बोध होगा, उस जगह पर क्या होगा? हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। अब जैसे एक व्यक्ति का बोध हो रहा होगा या वस्तु का, प्रयाग, अंकित, अंकित, काशी, ठीक, गंगा, ये सब जो हैं आपके क्या होंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगे। इसमें सब एक ही का बोध हो रहा है। ठीक, और भी नाम आप जोड़ सकते हैं इसमें, जैसे महावीर मान लीजिए बोल दिया जाए, ठीक, महावीर, ठीक, इस तरह से जो भी होंगे ये सब आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगे। और व्यक्तिवाचक संज्ञा जो भी होते हैं वो हमेशा एक वचन होते हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। व्यक्तिवाचक संज्ञा हमेशा एक वचन होते हैं। अब एक चीज़ और आपको अच्छे से समझा देते हैं, देख लीजिए, ये चीज़ें लिख लीजिएगा। जैसे दिनों के नाम हैं, दिन के नाम, महीने के नाम, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, जनवरी, फरवरी, मार्च, ठीक। फिर उसके बाद उत्सव के नाम और त्योहारों के नाम, त्योहार के नाम, फिर नगर के नाम, नगर चाहे लखनऊ, कानपुर, ठीक, कोई भी आप जोड़ लीजिए, ये सब नाम जो हैं। फिर उसके बाद देश, दिशाओं, दिशाओं के नाम, ठीक, और ऐतिहासिक, जगह जो हैं उनके नाम, युद्ध के नाम, नदी के नाम, पहाड़, समुद्र, इन सभी के जो नाम होंगे वो सभी आपके किसमें आएंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। ठीक, समाचार पत्र, किसी भी चीज़ का नाम होगा वो आपका किसमें आएगा, पुस्तकों के नाम, पुस्तकों के नाम, इन सभी के नाम जो भी होंगे वो सभी आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। ठीक, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि दिनों के नाम, महीने, जनवरी फरवरी हो गया, उत्सव हो गया, त्यौहार हो गया आपका, ठीक, गांधी जयंती हो गई, ये सब त्यौहार आपके, होली दिवाली, ये सब आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा में ही आते हैं। ठीक, और ये हमेशा एक वचन होते हैं, एक वचन बहुवचन जानते ही होंगे, ठीक, सिंगुलर प्लूरल सबने सुना होगा, जहाँ पे एक एक आदमी की बात होगी, एक लोगों की बात होगी, उसके एक वचन, जहाँ दो या दो से अधिक होंगे वहाँ पर हमारा बहुवचन होता है। ठीक, ये चीज़ होती है, इसको भी हम आपको आगे पढ़ाएंगे अभी। अब आगे देखते हैं जातिवाचक संज्ञा के बारे में। जातिवाचक संज्ञा जो संज्ञा या जिस शब्द से आपका नाम, नाम से किसी व्यक्ति वस्तु की, नाम से किसी व्यक्ति या वस्तु, वस्तु की समस्त जाति, समस्त जाति का बोध होगा। बोध मतलब पता लगेगा हमें कि ये समस्त जाति का बोध होता है, उस जगह पर क्या होगा आपका जातिवाचक संज्ञा होगा। अब इसमें देखिए जाति मतलब क्या होता है, जाति मतलब यहाँ पर वो नहीं है जनरल ओबीसी और एससी एसटी वाली जा, जाति की बात नहीं हो रही है। यहाँ जाति के मतलब होता है वर्ग या फिर समूह। समूह जो है उसको बात कहते हैं, तो मतलब जाति मतलब एक समूह की बात हो रही है उसको कहा जाएगा जाति, और वर्ग की बात हो रही है। ठीक, अब इसका एग्जाम्पल हम आपको दे बताते हैं कि कौन-कौन सा, जैसे कि मनुष्य, मनुष्य मतलब सभी इंसानों की बात हो रही है, यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर एक आदमी की बात नहीं हो रही है। वैसे ही पर्वत शब्द कहा जा रहा है, तो पर्वत में कितने बहुत सारे पर्वतों की बात हो रही है, बहुत सारे पर्वत की बात हो रही है। नदी, ये सभी आपके जो होंगे ये सब आपके किस में आएंगे, जातिवाचक संज्ञा, मतलब ये एक समूह की बात बता रहे हैं। ठीक, उस जब एक पूरे समूह की स्पेसिफिक एक किसी चीज़ की बात नहीं बता रहे हैं, उस तरह से आपका ये क्या होंगे, जातिवाचक होंगे। इसमें और भी बहुत सारे शब्द आते हैं, जैसे नदी बता दिया आपको, लड़का लिख लीजिए, लड़का, फिर नारी, स्त्री, घोड़ा, पशु, पक्षी, ये सभी आपके किसमें आएंगे। गाय बोल दिया जाए तो गाय भी ये एक पर्टिकुलर किसी एक गाय की बात नहीं हो रही है। ठीक, तो ये सब आपके क्या हो गए, जातिवाचक संज्ञा हो गए। ठीक, ये चीज़ को समझ लीजिएगा।
अब देखिए इसमें क्वेश्चन आपके जो इसमें संज्ञा सर्वनाम इन सब चीज़ से आते हैं वो इसी टाइप से ही आएंगे आपके, कि ये पूछेगा कि इसमें कौन सा संज्ञा है, शब्द दे दिया जाएगा, इसमें कौन सी संज्ञा है बताना होगा, व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, समूहवाचक है, ये चीज़ आपको बतानी होगी, ठीक। या फिर अभी आगे हम भाववाचक संज्ञा में बताएंगे, वो चीज़ आपसे पूछ लेता है कि हाँ ये बताना है भाववाचक संज्ञा में कौन सी भाववाचक संज्ञा है, कौन सा विशेषण है, थोड़ा सा उसमें कन्फ्यूजन रहता है, तो वो चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो यही चीज़ें पूछी जाती हैं, तो इस तरह से आपको पढ़ना है, ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसके जो पहचान है वो भी हम आपको बता दे रहे हैं, सारी चीज़ें बता दे रहे हैं। अब समूहवाचक संज्ञा तीसरा प्रकार है कौन सा, समूहवाचक, इसके बारे में जानते हैं। समूहवाचक संज्ञा क्या होती है, इसमें जब व्यक्ति के समूह, वस्तु अथवा व्यक्ति के समूह का बोध हो, समूह का बोध हो। अब इसमें और इसमें अंतर है, ठीक, इसमें समूह नहीं, एक समस्त जाति, पूरा का पूरा जो है एक, एक पूरी समस्त जाति, मतलब मनुष्य मतलब सभी मनुष्य, पर्वत मतलब सभी पर्वत, नदी सभी नदी, ठीक, घोड़ा, इस टाइप से सभी घोड़े की बात हो रही है, तो इस टाइप से यहाँ पर होगा। अब जब समूहवाचक आएगा, अब समूहवाचक में क्या होगा, देखिए इसमें एक वस्तु अथवा व्यक्ति के एक समूह का बोध हो, बोध हो, उसे समूहवाचक संज्ञा कहेंगे, ठीक, समूहवाचक संज्ञा कहेंगे। जैसे कि सभा, भीड़, कुंज, वर्ग, टीम, आयोग, ठीक, पुलिस, सेना और अधिकारी। अब अधिकारी की बात की जाएगी तो जो अधिकारी हैं समस्त मनुष्य की तो बात नहीं कर ली गई, सिर्फ अधिकारी मतलब एक कुछ वर्ग होगा जिसके बारे में बात की जा रही है। सेना मतलब एक कुछ लोग होंगे जिनकी बात हो रही है, वो समूह में लेकिन होंगे, तो वो समूहवाचक संज्ञा आपकी हो जाएगी। इसको समुदाय भी कहते हैं, समूह से आप समुदाय समझ लीजिए एक तरह से, समुदाय वाचक संज्ञा भी कहा जाता है। तो समुदाय जहाँ पर पता चलेगा उस जगह पर आपको होगी क्या, समूहवाचक संज्ञा हो जाएगी। और ये भी जो है गणनीय होती हैं, गणनीय मतलब गिना जा सकता है, और एक वचन ये संज्ञा भी एक वचन होती हैं आपकी, ठीक। ये सभी संज्ञा के शब्द जो हैं ये सभी एक वचन होते हैं। फिर आगे बढ़ेंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होती है, जिस सबसे नाप तौल, नाप तौल वाली वस्तु, नाप तौल वाली वस्तु का बोध होगा, वस्तु का बोध होगा, वो हमारी क्या होंगी, द्रव्यवाचक संज्ञा होती हैं। और इनको क्या किया जाता है, गिना नहीं जा सकता, अगणनीय होती हैं। अगणनीय का मतलब होता है जिनको गिना नहीं जा सकता, उनको कहा जाता है द्रव्यवाचक संज्ञा। जैसे दूध को आप गिन नहीं सकते, कोयला ये भी आप गिन नहीं सकते, ठीक। और उसके बाद में घी, तेल, तेल, सोना, चांदी, ये सब क्या है, नापतौल वाली चीज़ें हैं, इनको गिना नहीं जा सकता। ठीक, तो ये सारे किस में आएंगे आपके द्रव्यवाचक संज्ञा में आएंगे। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, धुआं, ये आपके सब द्रव्यवाचक संज्ञा में आते हैं। फिर आगे बढ़ेंगे, भाववाचक संज्ञा की बात करते हैं। भाववाचक संज्ञा जो है, जिस शब्द से, जिस शब्द से किसी वस्तु अथवा व्यक्ति के गुण, गुण पता चलें, दशा, भाव, व्यापार, धर्म, अवस्था, स्वभाव, इन सब चीज़ों का बोध होगा। ये सब चीज़ों का जिन शब्दों से पता चलेगा उस जगह क्या होगा आपका, ये आपका उस जगह पर आ जाता है भाववाचक संज्ञा। ठीक, अब भाववाचक संज्ञा में एग्जाम्पल बता देते हैं, जैसे दया। अब ये चीज़, हाँ एक चीज़ और भी है, ये सारी चीज़ें आपको एक तरह से दिखाई नहीं देती हैं, जिनको छुआ नहीं जा सकता, सिर्फ महसूस किया जा सकता है, वो सब आपकी भाववाचक संज्ञा होती हैं। जैसे दया है, सच्चाई है, क्रोध है, ये सब आपकी भाववाचक संज्ञा है। मिठास है, ठीक, ये आपकी भाववाचक संज्ञा हो जाएंगी। इनको आप सिर्फ क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, ना कि इनको आप देख सकते हैं। बात एक चीज़ इसमें भाववाचक संज्ञा में आती है, जैसे क्या होता है, जब कहीं पर आपके एक वाक्य में व्यक्ति के गुण और दोषों की तुलना अन्य व्यक्ति के गुण और दोष से बात की जा रही हो, तो उस जगह पर क्या होगा, उस जगह पर वो व्यक्तिवाचक संज्ञा में बदल जाता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा में होता है उस जगह पर। ठीक, उस जगह वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। चलिए अब आगे आता है भाववाचक संज्ञा की पहचान। भाववाचक संज्ञा को पहचानने के लिए जानते हैं लास्ट में अन, अंत में प्रत्यय, अन्य अंत में कौन-कौन से शब्द प्रत्यय जुड़े होते हैं, जैसे कि कौन-कौन से जुड़े होंगे, ई जुड़ा होगा लास्ट में, त्वा जुड़ा होगा, ता, पन, हट, वट, ये सब लास्ट में शब्द जुड़े रहते हैं। पा, का, वा, सा और ना, नाता। ठीक, ये सब आपके प्रत्यय जो हैं अगर अंत में जुड़े हैं तो इस तरह से ये ज़्यादातर में शब्द आपके मिलेंगे जो भाववाचक संज्ञा होते हैं। बाकी इसके बाद में अनेक भाववाचक संज्ञा जो हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, इन अवयवों से मिलकर प्रत्यय लगाकर उनमें बनाई जाती हैं। प्रत्यय कौन-कौन से लगते हैं, जैसे त्वा, ता, ई, या, पा, हट, वट, आ, आओ, ठीक, आस, आई, वाद, ये सब जो हैं आपके शब्द प्रत्यय लगा लगा करके आपके बनते हैं क्या, भाववाचक संज्ञा आपकी बनती हैं।
ठीक, अब जैसे यही प्रत्यय लगा करके आपके बनेंगे किससे, व्यक्तिवाचक संज्ञा में ये प्रत्यय लगा दिए जाएंगे तो फिर आपका भाववाचक संज्ञा बन जाएगी। इसी तरह जातिवाचक में लगा दिया जाएगा, ये सारे प्रत्यय लास्ट में जोड़ दिए जाएंगे। इन सभी के एग्जाम्पल हम आपको बताएंगे। जैसे कि देखिए आपका त्वा, त्वा जो है आपका लगा दिया जाए अगर तो शिव के आगे लगा दिए, जैसे व्यक्तिवाचक संज्ञा है शिव, अब शिव में त्वा लगा दिया जाए लास्ट में तो यह शिवत्व, शिवत्व बन जाएगा। सही से लिख दें शिवत्व, शिवत्व आपका बन जाएगा क्या, व्यक्ति, ये भाववाचक संज्ञा बन जाएगा। ये व्यक्तिवाचक है, इससे हमारा ये भाववाचक संज्ञा बन गया। गांधी से गांधीवाद बन जाता है, हिटलर से हिटलर शाही बन जाता है। तो ये हिटलर शाही क्या है, आपका भाववाचक संज्ञा है। ठीक, मैं आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे हम जातिवाचक संज्ञा से। अब जातिवाचक संज्ञा से कौन-कौन से जैसे बनते हैं, देखिए बहुत सारे शब्द मेन इंपॉर्टेंट यही शब्द हैं इसमें, ये बार बार बहुत बार पूछे भी जाते हैं। जैसे कि इंसान, इंसान में प्रत्यय लगाएंगे तो इंसानियत, इंसानियत हो गया भाववाचक संज्ञा। आदमी से, आदमी से आदमियत हो गया। फिर उसके बाद कुमार, कुमार का भाववाचक संज्ञा क्या होगा, कौमार्य। और ठग का, ठग ये संज्ञा है आपकी जातिवाचक, जिससे आपका बन जाता है ठगी, ठगी। ठीक, फिर उसके बाद में बच्चा, बच्चा से आपका बन जाता है बचपन भाववाचक संज्ञा। फिर व्यक्ति, व्यक्ति से व्यक्तित्व, व्यक्तित्व। ठीक, और फिर आगे शत्रु, शत्रु से शत्रुता, साधु से, साधु की भाववाचक संज्ञा क्या होगी, साधुता। यही चीज आपसे पहचानने के लिए बहुत बार पूछी जाती है। पिता, पितृत्व। फिर आगे स्त्री, स्त्रीत्व, स्त्रीत्व। ठीक, वकील, वकालत। लड़का, इसकी भाववाचक संज्ञा लड़कपन। ठीक, सज्जन, सज्जनता, सज्जनता हो गया। डाकू, डाकू से डकैती। इस प्रकार से जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाते हैं। दास से दासता, दासता। ये चीज़ें आपको अच्छे से अब उम्मीद करता हूँ समझ में आ रही होंगी। अब इसके बाद में अब सर्वनाम से फिर आगे आता है, सर्वनाम से फिर क्रिया से, फिर विशेषण से और अव्यय से। ये सारी चीज़ को हम अब अगले लेक्चर में आपको बताएंगे और इसके फिर कुछ क्वेश्चंस भी आपको बता देंगे, दिखा देंगे कि किस प्रकार के इसके कुछ क्वेश्चंस आते हैं। इनको भी कुछ क्वेश्चन आपको अगले लेक्चर में सॉल्व करा देंगे। ठीक, जब तक में लिए आप पढ़ते रहिए बढ़िया से। दूसरा लेक्चर भी देखना मत भूलिएगा, जो आर ओ आर ओ के लिए शाम को डालते हैं वो आपके लिए भी बराबर इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी देखिएगा। और थोड़ा-थोड़ा हम लोग इसलिए पढ़ते जा रहे हैं जिसमें आपका किसी भी तरीके से आपके टेक्निकल पर भी ज़्यादा प्रेशर ना पड़े कि आप hindi में ही लग गए और टेक्निकल अपना जो इतना ज़्यादा नंबर का आ रहा है वो आपका छूट गया। तो इसलिए धीरे-धीरे आप hindi भी पढ़ते रहिए और टेक्निकल भी अच्छे से पढ़ते रहिए। जैसे डेली आपका ये आधे घंटे का लेक्चर मैं इसीलिए लेता हूँ, शाम वाला आधे घंटे का हो गया, आधे घंटे आपको एक बार और उसको रिवाइज़ कर लेंगे, देख लेंगे, आपका एकदम पूरा hindi बढ़िया से चलता रहेगा। कोई भी बुक उठा के आधे घंटे घंटे पढ़ लीजिए, बस इतना बहुत हो जाएगा। ठीक, फिर इसी तरह से आप अपना टेक्निकल ज़्यादा से ज़्यादा, आपके पास पूरा दिन का टाइम होता है, उसमें आप टेक्निकल ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, जिसमें आपके बढ़िया मार्क्स आएँ। ठीक, चलिए मिलेंगे अगले लेक्चर में, जब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा और नए हैं अगर चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ज़रूर लीजिएगा। मिलेंगे अगले लेक्चर में, नमस्कार, धन्यवाद।